प्यार देखने को मिलने वाला है क्योंकि रावी गेड़ चुकी है सीडियों से और शिवा को अब उसके लिए इन सब परिशाने से यानि जिस तरह से चोट लगी है शिवा उसका बहुती प्यार ते देखबाल करने वाला है और उसकी अच्छाई जैसे की धरा ने कहा है कि उसकी अच्छाई जरूर रावी के सामने आएगी और वो भी उसकी अच्छाई देकर उसे प्यार करने लगेगी तो एसा ही कुछ इस हाथ से के बाद में पूरी कहानी पलट कर रह जाएगी जब रावी के साथ हुए हासे की बात शिवा उसकर से प्यासे ध्यान रखते नजर आने वाला है और ये सब देकर गोदम और धराद दोनों ही काफी कुश होने वाले हैं और जो अनिता ने चाल चली थी वो सारी उल्टी पर जाती है जी है दोस्तों अनिता की चली हुई चाल सारी उल्टी हो जाती है क्योंकि रावी और शिवा एक दूसे के करीब आ रहे हैं उससे दिक्कत नहीं है लेकिन जो धरा को गिराना चाहती थी उसकी जगेर रावी की जाती है वही पर हमें देखने हुँ मिलेगा शिवा और रावी एक दूसे के काफी करीबार हो तो शिवा बार बार रावी की मदद करने वाला है क्योंकि उसके पेर में चोटा जाने वाली है और रावी उट बेट नहीं सकती है तो सिवा उसकी हर तरह से केर करने वाला है इन दोनों के पीच का जो प्यार है अब इस हादसे के बाद में एक दूसे के सामने आ जाएगा और जब रावी बिलकुल ठीक हो जाएगी तो उसे समझ आएगा कि सीवा दिल का बुरा नहीं है वो सिप मामी के साथ बक्तमीजी करता है और जब उसे कोई छेड़ देता है तो उसे वो चीज पसंद नहीं आती है और उसके गुस्से के वज़े से ही ये जब कुछ होता है तो जो शीवा में जो गुस्सा बढ़ा हुआ है उसकी वज़े से जब कुछ होता है और रावी ठान लेती है कि अब सीवा जो इतना अच्छा इंसान है तिलका इतना अच्छा और उसने इसकी इतनी केर करी वुसी के चलते अब रावी सीवा को अच्छा समझने लगेगी और उसके साथ नजदी क्या बढ़ने वाली है तो शिवा और रावी की इसाथ से के बाद ने पूरी जिन्दी की पदल जाए की जब यहां पर इंदोरों के बीच में शुरू होगा एक प्यार वाला कनेक्शन